नमस्कार, मैं अंकिता आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Ankita Ki Rasoi में। आज हम बनाएंगे samak ke chawal से navratri special recipe. बहुत से लोग फास्ट रखते हैं और कुछ तीखा खाना पसंद करते हैं और व्रत में कुछ मीठा खाना पसंद करते हैं। तो जो लोग तीखा चटपटा खाना पसंद करते हैं व्रत में, उनके लिए ये खास रेसिपी लेके आई हूँ। यहाँ मैंने samak ke chawal का आटा लिया है, जो चार चम्मच भर के हम एक बोल में डाल देंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरा सपोर्ट कीजिए आगे बढ़ने में, क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना मैं बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ पाऊँगी। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को पूरा देखकर मेरा सपोर्ट कीजिएगा। अब हमें इस आटे में डालना है थोड़ा-थोड़ा करके पानी। आपके पास अगर आटा नहीं है तो कोई बात नहीं, आप चावल को मिक्सी जार में डालिएगा और उसी में पानी डालकर ये बैटर बनाकर तैयार कर सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटे को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है। इसमें एक भी गांठ नहीं रहनी चाहिए, इसलिए आपको थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालना है, एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिएगा। यकीन मानिए दोस्तों, इतनी स्वादिष्ट रेसिपी है, अगर आपने एक बार इसे बनाकर खा लिया तो पूरे नौ दिन तक आप इसी नाश्ते को बनाकर खाना चाहेंगे। और इतनी स्वादिष्ट है कि इससे आपका पेट तो भरेगा ही, लेकिन मन नहीं भरेगा, इतनी अच्छी ये रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो देखिए, इसको थोड़ा-थोड़ा घोलते हुए मैंने इसका इतना पतला बैटर बनाकर तैयार कर लिया है। जैसे हम जब डोसा बनाते हैं, डोसे का बैटर बनाते हैं, उतना पतला ही हमें इसका बैटर बनाकर तैयार कर लेना है। अब हम इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे जो हम व्रत में खाते हैं। जैसे यहाँ मैंने लिया है स्वाद अनुसार नमक, यहाँ मैंने व्रत वाले नमक का इस्तेमाल किया है। अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्च। मिर्ची का इस्तेमाल मैंने थोड़ा ज़्यादा किया है क्योंकि इस नाश्ते को थोड़ा चटपटा बनाएंगे तभी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया। और धनिया डालने के बाद एक बार फिर से इन्हें हमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। ये व्रत के लिए बना रहे हैं, इसीलिए हमने इनमें व्रत में जो खाई जाने वाली चीज़ें हैं उन्हीं का इस्तेमाल किया है। तो इस बैटर को बिल्कुल अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर देना है। तवे को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था और देखिए तवा बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हमें क्या करना है कि इस पे बिल्कुल थोड़ा सा देसी घी डालेंगे और घी डालने के बाद में एक बार तवे पर घी को बिल्कुल अच्छे से फैला देना है। और देखिए बिल्कुल अच्छे से घी को फैला देना है ताकि ये बैटर जब हम इस पे डालें ये चिपके ना। और बैटर को तवे पे डालने से पहले एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है क्योंकि चावल का आटा नीचे बैठ जाता है। और इस तरह से हम कड़छी भर के इसके ऊपर डाल देंगे तवे के।
और थोड़ा थोड़ा हमें इस तरह से साइडों में भी डाल देना है ताकि इसको हम गोल शेप में बना सकें। तो देखिए थोड़ा सा मैंने इसको गोल शेप में बनाने की कोशिश की है, लेकिन पूरा गोल इसको नहीं बना पाई हूँ, लेकिन थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा ही बना है। लेकिन यकीन मानिए ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। एक बार तो आप बनाकर इसको ज़रूर खाइएगा। और इसको डालते टाइम आपको गैस का फ्लेम हाई रखना है। तो देखिए जब इस तरह से ये ऊपर से बैटर थोड़ा सूखा हुआ लगने लगे तो हम इस पर आधा चम्मच घी डाल देंगे। घी डालने से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट आएगा, तो आप इसमें देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर करें। और अगर आप घी या तेल खाना पसंद नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं, आप इसे बिना घी या तेल के भी बना सकते हैं। तो देखिए एक साइड से ही बिल्कुल अच्छे से सिक गया है, तो अब हम इन्हें पलट देते हैं। इसको पलटने में कोई भी दिक्कत नहीं होती, बहुत ही आसानी से इसको पलटा जाता है और ये टूटता भी नहीं। और देखिए कितना अच्छा जालीदार हमारा जो नाश्ता है बनकर तैयार हुआ है। दोनों साइड से हमें इसे अच्छे से सेक लेना है ताकि ये बिल्कुल भी कच्चा ना रहे, अंदर तक अच्छे से सिक जाए। सेकते टाइम इसको हल्का हल्का सा दबा दीजिएगा ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सिक जाए। और देखिए सीखने के बाद में मैंने इन्हें प्लेट में निकाल लिया है और बहुत सारे मैंने ये बनाकर भी रखे हैं। और देखिए कितने अच्छे जालीदार हमारे जो है samak ke chawal के डोसे बनकर तैयार हुए हैं। और देखिए देखने में भी ये कितने खूबसूरत लग रही हैं, यकीन मानिए खाने में उससे कहीं ज़्यादा चटपटे टेस्टी बने हैं। और इनको खाने के लिए यहाँ मैंने बनाई है सूखी आलू की सब्जी और दही। ये दही के साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं।
गोल सा तो नहीं दिख रहा है।
दही में हल्का सा आपको सेंधा नमक और जीरा पाउडर डाल लेना है।
हम्म?
और दही के साथ साथ अगर आप इसके साथ आलू की सब्जी भी बना ले सूखे वाली, तो देखिएगा इस नाश्ते का टेस्ट जो है दुगना हो जाता है।
हम्म? बस रुक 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 रुक।
तो आपको मेरी ये हेल्दी और टेस्टी व्रत वाली रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.